आज हम लोग अभ्यास फाइव बी को कंटिन्यू करते हुए इसके तीसरे नंबर क्वेश्चन को हल करेंगे। तीसरे नंबर क्वेश्चन में कहता है कि एक बीजीय व्यंजक दिया है, उसमें दूसरे बीजीय व्यंजक से भाग देना। भाग देकर एक सारणी बनाइए जिसमें भाजक को लिखिए, भाज्य को लिखिए, जो भागफल आए उसको लिखिए और जो शेषफल आए उसको लिखिए। और जब सारणी बन जाए तो उससे उस समीकरण को प्रूव करिए जो बताता है कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल होता है। तो आइए सबसे पहले हम लोग एक भाग देते हैं और उसमें सीखते हैं कि भाज्य क्या होता है, भाजक क्या होता है, भागफल क्या होता है और शेषफल क्या होता है। तो अगर एक हम अंकों पर काम करें तो अगर हम लोग एक संख्या लें तिरालीस, एक संख्या लें तिरालीस और इस तिरालीस में हम लोग भाग दे दे पांच से, ठीक है। तो तिरालीस में किसका भाग देना है? पांच का। तो जब पांच का भाग दोगे तो पांच का पहाड़ा पढ़ोगे, पांच वट्ठे, यहां क्या आया? अब देखो इस तीन को हम लोग कहते हैं शेषफल। तीन को क्या कहते हैं? शेषफल। जितनी बार भाग जाता है उसको कहते हैं भागफल। जिसमें भाग देते हो उसको कहते हैं भाज्य। जिससे भाग देते हो उसको कहते हैं भाजक। तो ये पता चल गया कि जिसमें भाग देना है वो भाज्य होगा, जिससे भाग देना है वो भाजक कहलाएगा। भाग देने पर जितनी बार भाग जाएगा वह भागफल कहलाएगा और जो बच जाएगा वो शेषफल कहलाएगा। ये बात समझ आ गई? अब अगर यहां पर एक थोड़ा सा और अध्ययन करो तो ये क्या है? तिरालीस। तिरालीस लिखा है। अगर मैं तिरालीस बराबर इस पांच का गुणा आठ में कर दूं, पांच का गुणा आठ में कर दूं, तो बोलो पांच में आठ का गुणा करोगे तो क्या लिखा जाएगा? चालीस। पांच उठे और चालीस में कितना जोड़ दे तिरालीस आ जाए, और तीन है क्या? तो बेटा अगर इसमें तीन में जोड़ दूं तो ये पाँच गुणे आठ मतलब भाजक गुणे भागफल, पाँच गुणे आठ, चालीस, और उसमें तीन जोड़ दिया जो शेषफल है, तैतालीस। तैतालीस बराबर कितना हो गया? भाज्य के बराबर हुआ कि नहीं हुआ? तो बेटा इसका मतलब एक समीकरण बना कि जो भाज्य होता है वो किसके बराबर होता है? वो होता है पाँच क्या है? भाजक। पाँच क्या है? आठ क्या है? भाग फल। और तीन क्या है? शेष फल। तो इस प्रश्न के लास्ट में यह कहता है कि आप सारणी बनाकर भाज्य लिखो, भाजक लिखो, भागफल लिखो, शेषफल लिखो और फिर इसको सिद्ध करो। दिखाओ कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भाजक गुणे भागफल धन शेषफल के बराबर होता है, ऐसा दिखाना है, सारणी की सहायता से इसका सत्यापन करना है। तो आइए अंकों के आधार पर जो हम लोगों ने समझा, एक अंक का दूसरे अंक में भाग देने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, बीजी व्यंजकों का भाग देकर इसको समझने का प्रयास करेंगे। तो देखो, कै वाला पार्ट हम लोग बनाते हैं। कै वाले पार्ट में लिखा है फोर्टीन एक्स स्क्वायर धन थर्टीन एक्स माइनस फिफ्टीन, इसमें भाग देना है सेवन एक्स माइनस फोर से। तो जब हम लोग भाग देंगे तो क्या लिखेंगे बेटा, ये क्या है? भाज्य, और ये क्या है? भाजक। अब देखो, भाग देने के लिए x की घात घटते हुए क्रम में होना चाहिए, तो x की घात दो है, x की घात एक है, जिससे भाग दे रहे हैं उसमें भी x की घात घटते हुए क्रम में होना चाहिए, x की घात एक है, जीरो है। अब जब हम भाग देंगे तो इसका पहला पद सात एक्स है, इसका पहला पद चौदह एक्स, एक्स वर्ग है, तो सात में कितने का गुणा करें चौदह होगा, एक्स में कितने का गुणा करें एक्स वर्ग होगा, एक्स का। तो सात दुना एक्स का एक्स में गुणा किया एक्स वर्ग हो गया। क्या ये गुणा इसी में होगा? क्या ये गुणा केवल सात एक्स में होगा? गुणा दोनों में भी करना पड़ेगा, दूसरे पद में भी। तो इसका चिन्ह धन, इसका चिन्ह ऋण, धन गुणे ऋण कितना होता है? ऋण दो गुणे चार आठ, और एक्स ऐसे ही लिख दिया जाएगा। यहाँ लिखो माइनस और यहाँ लिखो प्लस, ये क्या हो गया? कट गया। तेरह और आठ कितना होता है? इक्कीस एक्स। क्यों ये जुड़ गए? क्योंकि ये भी धनात्मक था, ये भी धनात्मक था, इसलिए जुड़ गया। ऋण पंद्रह।
अब इसका पहला पद धन इक्कीस एक्स है और इसका पहला पद धन सात एक्स है। धन है, धन लाना है तो धन में किसका गुणा करें कि धन आवे? धन का। यहां लिखेंगे धन। अब इक्कीस लाना है तो सात में किसका गुणा करें कि इक्कीस आए? तो सात त्रिक, यहां एक्स है, यहां भी एक्स लाना है तो केवल थ्री का ही गुणा करेंगे। तो ये हो गया सात त्रिक इक्कीस एक्स। धन का गुणा ऋण में करो, ऋण तीन गुणे कितना हो गया? चिन्ह बदलोगे घटाने के लिए तो ये ऋण ये धन। ये देखो इक्कीस एक्स पूरा कट गया, ये ऋण पंद्रह और धन दो, धन बारह, तो ऋण पंद्रह धन बारह दोनों उल्टा चिन्ह है तो घटेगा, तो बारह में से पंद्रह में से बारह चला जाएगा, कितना होगा? तीन। कितना होगा? चिन्ह किसका रहेगा? माइनस का। तो बेटा जो सारणी है उसमें बताओ भाज्य क्या है? चलो भाज्य क्या है? भाज्य है चौदह एक्स स्क्वायर धन तेरह एक्स ऋण पंद्रह, ये हो गया सारणी। भाजक क्या है? भाजक क्या है? चार। भागफल क्या है? दो एक्स प्लस तीन। शेषफल क्या है? शेषफल हो गया माइनस तीन। अब हमें क्या करना है? जो सूत्र है, सूत्र क्या है कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल को सत्यापित करना है। कैसे सत्यापित होगा? चलो पहले भाजक का भागफल में गुणा करते हैं, भाजक का भागफल में गुणा करते हैं। तो भाजक का जब भागफल में गुणा करोगे तो कितना है ये? सेवन एक्स माइनस फोर। भागफल कितना है? दो एक्स प्लस, और शेषफल कितना है? तो ये प्लस है, यहां रख दो माइनस तीन। अब बेटा गुणा करो, ये भी दो पदी, ये भी दो पदी, दो पदी का दो पदी में गुणा करना सिखाए थे। अभी क्या होगा, इस सेवन एक्स का गुणा पूरे ब्रैकेट में होगा, तो सेवन एक्स और पूरा ब्रैकेट क्या है? टू एक्स धन तीन, ऐसा होगा।
यहाँ ऋण चार है है ना? ऋण चार का गुणा इसमें करोगे पूरे ब्रैकेट में तो टू एक्स धन थ्री होगा। ये प्लस का गुणा माइनस में होगा, माइनस थ्री हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? अब सात एक्स का गुणा दो एक्स में करोगे, कितना होगा? सात दूना चौदह एक्स का गुणा एक्स में करोगे एक्स वर्ग। धन है, धन लिखोगे, सात का गुणा तीन में करोगे, इक्कीस एक्स। हुआ? ऋण चार का गुणा दो में करोगे, कितना हुआ? आठ एक्स। ऋण का गुणा धन में करोगे, ऋण चार का गुणा तीन में करोगे, बारह माइनस थ्री। अभी देखो, ये कितना आया? चौदह एक्स वर्ग। इक्कीस एक्स में से आठ एक्स घटा दो तो कितना आ जाएगा? तेरह एक्स। आएगा कि नहीं आएगा? धनात्मक वाली संख्या बड़ी है, इसलिए धन लिखा जाएगा। बारह माइनस तीन, पंद्रह। है कि नहीं? तो बताओ यही चीज़ भाज्य है कि नहीं बताओ? भाज्य क्या था मेरा? चौदह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स माइनस पंद्रह। था कि नहीं था? तो बताओ ये वेरीफाई हो गया? तो यही बराबर क्या है? हम लोग यहाँ इसी को लिख देंगे बराबर भाज्य।